नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ सैमसंग गैलेक्सी s22 है, प्लस है या अल्ट्रा है, तो यहाँ पे आप auto change wallpaper की setting kaise कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं लॉक करने पे यहाँ पे सिर्फ यही वाला ऑप्शन आ रहा है स्क्रीन का, मतलब wallpaper का, ये जो लाइव wallpaper लगा हुआ है। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो चेंज होके आते हैं ना wallpaper, वो सेट करना है। तो सेट करने के लिए आप यहाँ पे जाएंगे setting पे। Setting पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा इस टाइप से, wallpaper एंड स्टाइल पे क्लिक करेंगे। अभी आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन wallpaper सर्विस पे क्लिक करना है और यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन है। डायनेमिक लॉक स्क्रीन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अगर setting पे जाते हैं तो यहाँ पे ना कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं आप, जैसे डॉग से रिलेटेड setting है, यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे। इसको ऐसे करके जो जो आप मतलब पसंद करते हैं उसको आप डाउनलोड कर लेंगे। बाकी ये जो ऑटोमेटिकली डाउनलोडेड हैं वो आप देख लेंगे, ठीक है। तो ये डाउनलोड हो रहे हैं, तो यहाँ पे ना मैं वाईफाई से फ़ोन अपना कनेक्ट कर लूँगी। तो कनेक्ट हो चुका है, जिससे ये अच्छे से काम करेगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब सैमसंग ग्लोबल गोल्स चाहिए, तो जिसमें आपके, अ, थॉट आ जाते हैं, सेलिब्रिटीज़ आ जाते हैं इस टाइप के, ठीक है। और इस टाइप से ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ये गोल्स है, ये डोनेट है और ये इंडिया है, इंडिया के अपडेट्स हो गए, ये अपडेट्स हैं जो भी मैगज़ीन टाइप का कह लो, इस टाइप का। तो आपको जो चीज़ चाहिए ना उसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं डायनेमिक लॉक स्क्रीन पे क्लिक करके अप्लाई कर दूँगी। अ, एक बार setting पे जाएंगे वापस से और नीचे ये चीज़ें ऑन रहनी चाहिए ताकि ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाए। बैक कर लेंगे और एक बार और बैक कर लेंगे। तो देख सकते हैं ये सिलेक्टेड है और एक बार बैक कर लेंगे। अब हम इसको चेंज करके देखते हैं। देख सकते हैं अब अलग-अलग आ रहे हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आप सेट कर सकते हैं auto change wallpaper या लॉक स्क्रीन wallpaper. चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।